Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे Potato Coins, जो कि रमज़ान स्पेशल है, लेकर आई हूँ मैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमने चाहिए हैं टू पोटैटोज़ और इनको मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। इस तरीके से आप इसको ग्रेट भी कर सकते हैं ग्रेटर से, या फिर इसको मैश कर लें। पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ज़ीरा पाउडर लिया आधा चम्मच, खटाई और चाट मसाला पाउडर लिया है एक चम्मच। ये सारे मसाले इसमें जाएंगे। और हरा धनिया हमने बारीक चॉप कर कर इस तरीके से रख लिया है। अब हमें क्या करना है कि इसके अंदर सारे मसाले मिक्स कर दिए हैं, हरा धनिया वगैरह सब हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है, आप देख सकते हैं। और इनको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है आलू के अंदर। बिल्कुल मसाले अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। और इसके बाद हमने ये देखिए इस तरीके से हमने मिक्स कर लिया है। अब हमें यहाँ पर एक बेसन का बैटर बनाकर रेडी करना है। तो आधा कप मैंने यहाँ पर लिया है बेसन, एक चम्मच यहाँ चिली फ्लेक्स ऐड किए हैं, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अजवाइन ली है मैंने, इसको थोड़ा सा इस तरीके से हमने कर लिया है और फिर इसमें ऐड कर दिया है। आधा चम्मच हमने यहाँ पर नमक ऐड किया है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है, धनिया बारीक कट किया हुआ हमें इसमें ऐड कर देना है। ये देखिए सभी चीज़ें हमने इसमें ऐड कर दी हैं। अब थोड़ा-थोड़ा हमें यहाँ पर पानी ऐड करना है और पानी ऐड कर कर इसका एक बैटर रेडी कर लेना है। जो बैटर होना चाहिए वो थोड़ा थिक होना चाहिए, ज़्यादा हमें इसको पतला नहीं करना है, लूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, ताकि जो कॉइन्स हैं उनके ऊपर अच्छे से कोट हो जाए बेसन। तो इतना आपको रखना है, इस बात का आपको ख़ास ख्याल रखना है। इसको अच्छे से मिक्स करना है, इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए, बेसन के अंदर लम्स नहीं होने चाहिए, मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो ये देखिए इसके अंदर हमने थोड़ा सा पानी और ऐड करना है। आप अपनी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, मुझे जितना इसमें सही लगा है मैंने उसमें इसमें पानी ऐड किया है। तो इसमें तकरीबन पौन कप पानी यहाँ पर मैंने ऐड किया है। तो ये देखिए बस इतना ही हमें ठीक रखना है ताकि ये कोट हो जाए, ज़्यादा पतला आप इसे ना करें। यहाँ पर हमने जो थे बैगन को इस तरीके से कट कर लिया है रिंग्स में, तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप बैगन की पकौड़ी वगैरह बनाते होंगे, लेकिन इसको मैंने आलू के साथ इस तरीके से पोटैटो रिंग्स की तरह मैंने इसको बनाया है। ये मेरी न्यू रेसिपी है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मेरी रेसिपीज़ ट्राई कीजिएगा, मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने इस तरीके से पोटैटो के इस तरीके से टिक्की टाइप का हमने बना लिया है और इसके ऊपर हमने लगा दिया है बैगन के रिंग्स के ऊपर। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसको बना दिया है। अब सारे हमें इसी तरीके से रेडी कर लेने हैं। ये देखिए कितने खूबसूरत लग रहे हैं। धनिया भी हमने ऊपर से यहाँ पर लगाया है। अब हमें क्या करना है कि इनको हमें फ्राई करना है। तो सबसे पहले हमें जो हमने बेसन का घोल बनाकर रखा था उसके अंदर हमें इसको डिप करते जाना है और फ्राई करते जाना है। तो यहाँ पर मैंने रिफाइंड ऑयल को मीडियम फ्लेम पर गर्म किया है। ज़्यादा ऑयल गर्म नहीं होना चाहिए क्योंकि ज़्यादा गर्म ऑयल में अगर आप इसको डालेंगे तो फिर ये ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो लो टू मीडियम फ्लेम होनी चाहिए, इस बात का आपको ख्याल रखना है। इस तरीके से हम इसको बेसन में डिप करना है और इस तरीके से फ्राई करते जाना है। बहुत easy recipe है, आसानी से बन जाती है। रमज़ान में इस तरीके की रेसिपीज़ बहुत पसंद करते हैं, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी तरीके की न्यू न्यू रेसिपीज़ आपको मिलती रहेंगी। तो अब हमें फ्लेम को बिल्कुल लो करना है और फिर हमें जब एक साइड से ये सेट हो जाए तब हमें इनकी साइड्स को चेंज करना है। तो ये देखिए अब हमें इसी तरीके से सारे रिंग्स को साइड्स चेंज कर देनी है और गोल्डन हमें इनको फ्राई कर लेना है। तो इसमें आपको दो फ्लेवर मिलेंगे, एक तो बैगन और दूसरा आलू, दोनों। आप अगर हम टिक आलू की पकौड़ी बनाते हैं तो उसमें बैगन का फ्लेवर नहीं होता और अगर बैगन की बनाते हैं तो उसमें आलू का नहीं होता है। तो ये मैंने दोनों चीज़ों को मिक्स कर कर बनाया है पोटैटो रिंग। तो इस तरीके से हमें गोल्डन फ्राई कर लेना है और अब हमें इसको क्या करना है कि इसको सर्व करना है। ये देखिए तो मैंने इसको स्टील के इस तरीके से किसी भी बर्तन में आप निकाल लें, प्लास्टिक के बर्तन में ना निकालें आप। और अब हम इसको सर्व करना है तो सर्विंग प्लेट में हमने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है। बहुत टेस्टी बना है पोटैटो रिंग्स। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा। ये देखिए ये रमज़ान में बहुत टेस्टी लगता है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मैं आपको इसको कट कर कर दिखाऊंगी आपको। तो ये देखिए ये एकदम ऊपर से जो है क्रंची है और अंदर से एकदम सॉफ्ट है और दो दो चीज़ों का इसमें फ्लेवर आ रहा है। आपके मुंह में पानी आ रहा होगा तो प्लीज़ जल्द से जाएं और अब ये वीडियो ट्राई करें, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें।